Subscribe to our channel and press the bell icon.
प्रिय विद्यार्थी मित्रों, नवीं कक्षा की ये पांचवी कविता है, किताबें कुछ कहना चाहती है, जिसे सफदर हाशमी ने लिखा है। ये आ, इस कविता को हम पढ़ेंगे, इसे समझने की कोशिश करेंगे। इसका जो विशेष वो जो है, इसे कविता को सादर करने की जो माध्यम है वो मानव और मन की भावनाओं को पेश करना है। सफदर हाशमी का पहले परिचय देखते हैं। सफदर हाशमी कौन है? ये आ, इनका जन्म 12 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को दिल्ली में हुआ। इनकी मृत्यु 2 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे गाज़ियाबाद उत्तर प्रदेश में हुई। परिचय सफदर हाशमी एक नाटककार, कलाकार, निर्देशक, गीतकार और कलाविद थे। प्रमुख कृतियाँ हैं उनकी किताबें मच्छर, पहलवान, पिल्ला, राजू और काजू आदि प्रसिद्ध रचनाएं हैं। दुनिया सबकी पुस्तक में आपकी कविताएं संकलित हैं। अब ये जो नवी कई नई कविता है, ये संवेदना के साथ मानवीय परिवेश के संपूर्ण वैविध्य को नए शिल्प में अभिव्यक्त करने का वाली काव्यधारा है। प्रस्तुत कविता नई कविता का एक रूप है। इस कविता में सफदर हाशमी ने किताबों के माध्यम से मन की बातों का मानवीकरण करके प्रस्तुत किया है। इसे समझे, इसे पहले हम इसका वाचन कर लेंगे और वाचन करने के बाद इसका सरल भावार्थ समझने की कोशिश करेंगे। किताबें किताबें कुछ कहना चाहती है। अब किताबें क्या कहना चाहती है? किताबें करती है बातें, किताबें करती है बातें बीते ज़मानों की, आज की, कल की, एक एक पल की। किताबें करती है बातें बीते ज़मानों की, आज की, कल की, एक एक पल की, खुशियों की, गमों की, खुशियों की, गमों की, फूलों की, बमों की, जीत की, हार की, प्यार की, मार की। क्या तुम नहीं सुनोगे, क्या तुम नहीं सुनोगे इन किताबों की बातें, क्या तुम नहीं सुनोगे इन किताबों की बातें। किताबें कुछ कहना चाहती है, तुम्हारे पास रहना चाहती है। किताबें कुछ कहना चाहती है, किताबें कुछ कहना चाहती है, तुम्हारे पास रहना चाहती है। किताबों में चिड़िया चहचहाती है, किताबों में चिड़िया चहचहाती है, किताबों में खेतियाँ लहलहाती है, किताबों में खेतियाँ लहलहाती है, किताबों में झरने किताबों में झरने गुनगुनाते हैं, किताबों में झरने गुनगुनाते हैं, परियों के किस्से सुनाते हैं, परियों के किस्से सुनाते हैं। किताबों में राकेट का राज है, किताबों में राकेट का राज है, किताबों में साइंस की आवाज़ है, किताबों में साइंस की आवाज़ है। किताबों का कितना बड़ा संसार है, किताबों का कितना बड़ा संसार है, किताबों में ज्ञान की भरमार है, किताबों में ज्ञान की भरमार है। क्या तुम इस संसार में, क्या तुम इस संसार में नहीं जाना चाहोगे? क्या तुम इस संसार में नहीं जाना चाहोगे? किताबें कुछ कहना चाहती है, तुम्हारे पास रहना चाहती है। चलिए इस कविता के भावार्थ को समझते हैं, इसका सरल अर्थ समझते हैं। किताबें हमसे बातें करना चाहती है, वे बातें बीते ज़मानों की बातें करती है और किताबें जो बातें करती है वो एक एक पल की बात है, चाहे वो खुशी की हो, गम की हो, चाहे वो मनुष्य के व्यवहार की हो। मनुष्य का व्यवहार क्रूरतापूर्ण व्यवहार है। मनीषा मनुष्य विजेता विजेता विजय प्राप्त करने के लिए, विजेता बनने के लिए हमेशा लोगों पर बम बरसाता है। किताबें विजय की यात्राओं की बात करती है, वो चिड़ियों की भी बात करती है, वो खेतों की खलियानों की बात करती है, वो विज्ञान की भी बात करती है, लेकिन वो मानवीय जीवन की उन तमाम बातों को यहाँ पर बताती है। किताबों में झरने के गुन गुनगुनाने की बात है, परियों के सुंदर कहानियाँ हैं। किताबें ये बताती है कि रॉकेट किस तरह बनाए जाते हैं। किताबों में साइंस है, विज्ञान है, सिद्धांत है, उसमें असीम संसार छपा हुआ है, उसी की सीमा ही नहीं, और किताबों में ज्ञान भरा पड़ा है क्या। लेकिन क्या मानव इस संसार में जीना चाहेगा जिसमें बमों की बात होती है, मार काट की बात होती है, विज्ञान की बात होती है, लेकिन मानवता की बात नहीं होती। इसीलिए यहाँ सफदर हाशमी बताना चाहते हैं, किताबें तुमसे बातें करना चाहती है, तुम्हें कुछ बताना चाहती है, तुम्हारे पास रहना चाहती है। अगले वीडियो में दोबारा आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।